हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह में मेरे सब बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है जीवित परमेश्वर की जीवित हजूरी में। आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। ये वचन प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं और परमेश्वर के इन गहरे भेदों को सुनना आपके जीवन में एक बड़ी आशीष को लेकर आएगा। तो विश्वास के साथ इस पवित्र वचन को सुने और प्रार्थना को हमारे साथ करें। Aaj ka vachan, मुँह के शब्दों का महत्व। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन इफिसियों चार अध्याय उसके उनतीस वचन में लिखा है, कोई गंदी बात तुम्हारे मुँह से ना निकले, पर आवश्यकता के अनुसार वही निकले जो उन्नति के लिए उत्तम हो, ताकि उससे सुनने वालों पर अनुग्रह हो। मेरे प्रियो, बाइबल बताती है कि जो आवश्यकता के अनुसार जिससे अनुग्रह हो वही बोलो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारे मुँह में बिगाड़ने की, बनाने की, उठने की, गिरने की, बीमारी होने की और चंगा होने की ताकत परमेश्वर पहले से डाल चुका है। पवित्र आत्मा आज भी चाहता है कि आप वचन का अंगीकार करें, ताकि पवित्र आत्मा उन वचनों को पकड़े और उन्हें असलियत में बना दे। आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन ही परमेश्वर था। कुछ भी वचन के बिना पैदा नहीं हुआ और वैसे ही आज भी वचन के बिना कुछ भी पैदा नहीं होता है। कुछ चर्चिस ऐसी है जहाँ वचन है लेकिन पवित्र आत्मा की उपस्थिति नहीं है, तब भी कुछ पैदा नहीं होता है। कुछ है जहाँ सिर्फ वरदान है लेकिन वचन नहीं, तब भी कुछ पैदा नहीं होता है। लेकिन जब आप वचन के साथ, परमेश्वर की उपस्थिति के साथ वचनों को बोलते हैं तो चंगाई, आशीष पैदा होती है और आप उसे मुँह से पैदा करते हैं। मेरे प्रियो, आप परमेश्वर की समानता में बनाए गए हैं। एक समान आप बोलेंगे और काम होगा, गलत बोलेंगे वह भी होगा और सही बोलेंगे तो वह भी पूरा होगा। आप वह करो जो आप देखना चाहते हो। पहली बात, आपकी जिंदगी में पवित्र आत्मा होना चाहिए। आप परमेश्वर के संतान हो। कई बार प्रार्थना कम भी हो तो परेशानी जाती नहीं। अगर काम पूरे करने हैं तो प्रार्थना करनी है। बाइबल कहती है, क्या एक राह पर अगर दो जन सहमत ना हो तो क्या वह इकट्ठे चल सकते हैं? नहीं। अगर आप परमेश्वर के साथ सहमत हो तो वह आपके साथ चलेगा। आप अगर उसके साथ सहमत हैं तो वह कहता है कि मैं तेरे लिए मरा, तेरे गुनाहों को माफ किया, तुम्हें चंगा किया। नीति वचन अठारह उसके इक्कीस वचन में लिखा है, परमेश्वर ने कहा, अपने मुंह को अगर तू काबू में लाना जानता है तो तू उसका फल पाएगा। आज लोगों के बिजनेस मरे हुए हैं, सेवकाई मरी हुई है, क्योंकि उनके शब्दों ने उन्हें मार दिया है। मेरे प्रियो, शब्द जरूरी है, बहुत बहुत जरूरी है। आप क्या बोलते हैं, कब बोलते हैं, शब्द ही तो बताते हैं आप कौन हो, आप विश्वासी हो भी या नहीं। जब अय्यूब के बच्चे मर गए, बिजनेस खत्म हो गया, तो अय्यूब की पत्नी कहती है, अब परमेश्वर को श्रापित कर और मर जा। अय्यूब ने कहा, हे मूर्ख औरत, क्या जिस परमेश्वर के हाथ से हम सुख लेते हैं दुख ना लें? बाइबल कहती है, ये कहकर उसने ना तो परमेश्वर के सामने पाप किया, ना तो उस पर मूर्खता से दोष लगाया। उसी प्रकार आप अपने मुंह से अच्छे शब्दों को बोलें और वह चीज परमेश्वर के आत्मा के द्वारा बन जाएगी। आमीन। आइए हम मिलकर इस अंगीकार को करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, मैं इस वचन के लिए आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर, मैं अंगीकार करती हूँ कि आज से मेरा मुंह पवित्र आत्मा के कब्जे में आ जाए, मेरी जीभ मेरे होठ पर पहरा बिठाए। आज से जो मैं बोलूं वह पूरा हो, प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। आमीन, आमीन और आमीन। आज के इस पवित्र वचन के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुत ताईद से आशीषित करे। सबको जय मसीह की।